Hey everyone, welcome to this channel JR Mantra. I hope कि आप सब अच्छे होंगे। I hope कि आप सब अपने बीएड लेसन प्लान्स बना रहे होंगे। तो अगर आपको डिफ़िकल्टी हो रही है बायोलॉजी लेसन प्लान बनाने में, जीव विज्ञान पाठ्य योजना बनाने में, तो डोंट वरी, आज के इस वीडियो में मैं यही टॉपिक लाई हूँ, सूक्ष्म जीवों का परिचय, जो कि जीव विज्ञान का टॉपिक है। तो आज हम इस वीडियो को कवर करेंगे। तो अगर आपको कोई भी डिफ़िकल्टी होगी तो आई होप कि इस वीडियो के बाद आपके लिए आसान हो जाएगा पाठ्य योजना बनाना। तो अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस नहीं देखी है तो देख लीजिएगा, मैंने आपको geography, English, math, science, economics, Sanskrit के लेसन प्लान प्रोवाइड किए हुए हैं। I hope कि आप सब देखे होंगे। और मैंने आपको बीएड की प्रैक्टिकल की फाइल्स भी प्रोवाइड कर दी हैं कई सारी, वो सब आप देख लीजिएगा, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगी वो सारी वीडियोज़। तो चलिए हम इस टॉपिक को कवर करते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले यहाँ पर आप पाठ योजना नंबर डालेंगे, आपका जो भी लेसन प्लान नंबर होगा। इसके बाद विद्यालय का नाम आप लिखेंगे, आपकी टीचिंग जिस स्कूल में लगी होगी आप उस शिक्षण संस्थान का नाम लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए आप कंफ्यूज भी होते होंगे, विद्यालय का नाम मतलब आप जिस कॉलेज में हैं उसका नाम लिखना है या फिर जहाँ टीचिंग लगी है उसका नाम। तो गाइज़ जहाँ पे आपकी टीचिंग लगेगी जिस स्कूल में, जो आप जिस कॉलेज में आप पढ़ रहे होंगे उसके अलावा जो अदर स्कूल में आपकी टीचिंग लगेगी उस स्कूल का यहाँ पर नाम लिखना है। इसके बाद छात्राध्यापिका या छात्राध्यापक का नाम, यहाँ पर आप अपना नाम फिल करेंगे। इसके बाद आप इस तरीके से स्ट्रक्चर बनाएंगे, इसमें दिनांक, दिन, कक्षा, विषय, उप विषय, वर्ग, चक्र, अवधि का। तो यहाँ पर देखिए आपकी टीचिंग जिस डेट को होगी आप डेट लिख लेंगे। इसके बाद दिनांक, आप जिस डे को आपकी टीचिंग होगी आप डे लिख लेंगे। इसके बाद कक्षा, ये आप टॉपिक गाइस सिक्स सेवन एट नाइन में पढ़ा सकते हैं। इसके बाद है विषय, विषय में यहाँ पर आप विज्ञान लिखेंगे, उप विषय में जंतु विज्ञान लिखेंगे। इसके बाद वर्ग, वर्ग में आप लिखेंगे सेक्शन ए है या बी। इसके बाद चक्र लिखेंगे, आपकी क्लास किस पीरियड में लगी हुई है। इसके बाद आप अवधि डालेंगे यहाँ पर फोर्टी मिनट्स। इसके बाद है आपका प्रकरण, और आज का टॉपिक है सूक्ष्म जीवों का परिचय। तो चलिए अब हम आगे देख लेते हैं। इसके बाद होता है आपका सामान्य उद्देश्य, मीन्स जनरल एम्स। आपके जीव विज्ञान विषय पढ़ाने से आप बच्चों में क्या-क्या चीज़ डेवलप कर सकते हैं, उनमें किन-किन चीज़ों का विकास कर सकते हैं, उनमें किन-किन चीज़ों का प्रशिक्षण दे सकते हैं, उनमें किन-किन चीज़ों की जानकारी प्रदान कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपकी किस में होती हैं, सामान्य उद्देश्य में होती हैं। तो यहाँ पर देखिए, छात्रों में विज्ञान विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना, छात्रों में चिंतन एवं तर्क शक्ति का विकास करना, छात्रों में मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास करना, छात्रों में वैज्ञानिक प्रशिक्षण प्रदान करना, छात्रों को विज्ञान विषय की उपयोगिता के बारे में जानकारी प्रदान करना। तो ये हो गया आपका सामान्य उद्देश्य। ये सारे पॉइंट्स है गाइस, तो आप पॉइंट्स डाल लीजिएगा one two three four five six, इस तरीके से आप यहाँ पर पॉइंट डाल लीजिएगा। इसके बाद है आपका विशिष्ट उद्देश्य।
अब देखिए विशिष्ट उद्देश्य क्या होता है। विशिष्ट उद्देश्य मीन्स होता है स्पेसिफिक एम। मीन्स आप जो जीव विज्ञान टॉपिक पढ़ा रहे हैं, जीव विज्ञान विषय पढ़ा रहे हैं, इसके अंतर्गत क्या टॉपिक पढ़ा रहे हैं, सूक्ष्म जीवों का परिचय। तो इस टॉपिक को पढ़ाने से आप बच्चों में क्या क्या चीज़ डेवलप कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आपकी होती हैं विशिष्ट उद्देश्य में, ठीक है। तो इसमें देखिए तीन उद्देश्य होते हैं, ज्ञानात्मक उद्देश्य, भावात्मक उद्देश्य और क्रियात्मक उद्देश्य। तो देखिए ज्ञानात्मक उद्देश्य में आप क्या लिखेंगे, छात्र सूक्ष्म जीवों का प्रत्यास्मरण कर सकेंगे, छात्र सूक्ष्म जीवों के प्रकारों को जान सकेंगे। फिर है आपका भावात्मक उद्देश्य, छात्र कोशिका को समझ सकेंगे। नेक्स्ट है आपका छात्र सूक्ष्म जीवों की व्याख्या कर सकेंगे। तो ये टू पॉइंट्स हो गए। नेक्स्ट आप यहाँ पर क्रियात्मक उद्देश्य में लिखेंगे, छात्र सूक्ष्म जीवों से संबंधित ज्ञान प्राप्त कर सकेंगे और उसकी व्याख्या कर सकेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपके तीनों उद्देश्य हो चुके हैं। नेक्स्ट है आपका सहायक सामग्री। ये क्या है आपका, आपके टीचिंग के टाइम जो जो चीज़ें आपको हेल्प करती हैं टीचिंग में, ये सारी चीज़ें आपकी सहायक सामग्री होती है। तो जैसे विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीवों को प्रदर्शित करता हुआ लपेट श्यामपट्ट, चार्ट, चौक, डस्टर, संकेतक या पॉइंटर एक्सेट्रा। तो ये हो गया आपका सहायक सामग्री। नेक्स्ट है आपका पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान मीन्स होता है प्रीवियस नॉलेज। यहाँ पर देखिए प्रीवियस नॉलेज क्या चीज़ है। जब भी आप बच्चों को कोई टॉपिक पढ़ाते हैं, कोई नया टॉपिक पढ़ाते हैं, तो हमेशा उनको पूर्व ज्ञान से कनेक्ट करते हैं, उनके वास्तविक नॉलेज से कनेक्ट करते हैं, ताकि बच्चे आसानी से समझ सकें, उनको आगे की नॉलेज समझने में डिफ़िकल्टी ना हो। तो यहाँ पर देखिए आप एक्सपेक्ट करते हैं कि छात्र सूक्ष्म जीवों के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं, ठीक है। यहाँ तक I hope कि आपको क्लियर होगा। अब हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट है आपका प्रस्तावना के प्रश्न। अब प्रस्तावना के प्रश्न क्या होते हैं, आपके इंट्रोडक्शन क्वेश्चन होते हैं। इसमें देखिए ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसमें आपको कुछ ऐसे क्वेश्चन बच्चों से पुटअप करने होते हैं, ऐसे क्वेश्चन आपको पूछने होते हैं जो उनके पूर्व ज्ञान से रिलेटेड हो, जो उनके प्रीवियस नॉलेज से रिलेटेड हो और जो उनकी वास्तविक नॉलेज से रिलेटेड हो। तो यहाँ पर देखिए आपको बहुत ही ध्यान से क्वेश्चन बनाने हैं और आपको ये भी ध्यान देना है कि एक दूसरे से सारे क्वेश्चन कनेक्टेड होने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप पहला क्वेश्चन करेंगे, हम खाना खाने से पहले हाथ क्यों धोते हैं? तो बच्चों का आंसर आएगा हाथ की गंदगी साफ करने के लिए। अब आप क्वेश्चन करेंगे, हमारे हाथ गंदे क्यों हो जाते हैं? तो यहाँ पर आपका आंसर आएगा बच्चों से, विभिन्न वस्तु को छूने या मिट्टी लग जाने पर। फिर आप क्वेश्चन करेंगे, मिट्टी में क्या पाया जाता है? तो बच्चे आंसर देंगे सूक्ष्म जीव। फिर आप क्वेश्चन करेंगे, सूक्ष्म जीव के बारे में आप क्या जानते हैं? तो यहाँ पर आ जाएगा समस्यात्मक, ठीक है।
मीन्स बच्चे इसका आंसर नहीं कर पाएंगे। तो यहीं पर आप उद्देश्य कथन कहेंगे, बच्चों आज हम सूक्ष्म जीव पर विस्तृत अध्ययन करेंगे। ठीक है, यहाँ पर आप उद्देश्य कथन बच्चों से कहेंगे। इसके बाद देख रहे हैं आप पाठ प्रस्तुतिकरण। ये क्या होता है आपका? प्रस्तुतिकरण मीन्स होता है आपका प्रेजेंटेशन। आप किस तरीके से बच्चों के सामने इस टॉपिक को प्रेजेंट करते हैं, किस तरीके से आप क्वेश्चन करते हैं, किस तरीके से आप छात्राध्यापिका कथन मीन्स एक्सप्लेनेशन देते हैं, किस तरीके से आप बच्चों को ये टॉपिक समझा पाते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपकी प्रस्तुतिकरण में ही होती हैं। तो यहाँ पर देखिए आपके कुछ पॉइंट्स हैं, कुछ कॉलम्स बने हैं आपके। शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापिका क्रिया, छात्र क्रिया, श्यामपट्ट कार्य और शिक्षण बिंदु। तो यहाँ पर देखिए आपका विकासात्मक प्रश्न में आप करेंगे क्वेश्चन, भोजन खराब किसके कारण होता है? तो बच्चे आंसर देंगे सूक्ष्म जीवों के कारण। इसके बाद आपका आगे क्वेश्चन होगा सूक्ष्म जीव किसे कहते हैं? तो यहाँ पर समस्यात्मक आ जाएगा। ये आपकी क्या होती है, प्रश्नोत्तर विधि यहाँ पर यूज हो रही है। इसके बाद अब हम स्पष्टीकरण देंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं स्पष्टीकरण के साइड में आपको शिक्षण बिंदु दिख रहा है। इसमें आप क्या बता रहे हैं इस टॉपिक के बारे में, सूक्ष्म जीव का सामान्य परिचय। तो इसके बारे में आप स्पष्टीकरण देंगे। तो यहाँ पर देखिए आप बच्चों को एक्सप्लेन करेंगे, बच्चों ऐसे जीव जो हमें नग्न आंखों से नहीं दिखाई देते हैं सूक्ष्म जीव कहलाते हैं, जैसे शैवाल, कवक, जीवाणु, विषाणु, प्लाज्मा आदि। सूक्ष्म जीवों को हम सूक्ष्मदर्शी द्वारा देख सकते हैं। इनका अध्ययन सूक्ष्म जैविकी शाखा के अंतर्गत किया जाता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये आपका होता है स्पष्टीकरण। और आप साइड में देख रहे हैं क्या होगा, छात्र क्रिया में छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। यहाँ पर बच्चे क्या करेंगे, ध्यान से आपके एक्सप्लेनेशन को सुनेंगे। इसके बाद आप देख रहे हैं जीवाणु, विषाणु, कवक आदि के बारे में आप बता रहे हैं। ठीक है, फिर आप देख रहे हैं व्याख्यान विधि। व्याख्यान विधि में आप क्या कर रहे हैं, एक्सप्लेनेशन विधि को, एक्सप्लेनेशन मेथड को यूज़ कर रहे हैं। फिर अब हम आगे चलते हैं, देखते हैं सूक्ष्म जीव सर्वत्र व्यापी होते हैं, अर्थात सभी जगह उपस्थित होते हैं या धूलकण, मिट्टी, हवा, जल, नदी, तालाब, भोजन इत्यादि में क्या होते हैं, उपस्थित होते हैं। फिर आप देख रहे हैं आगे सूक्ष्म जीवों को मापने की इकाई माइक्रोन होती है। ठीक है, यहाँ तक आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम देखेंगे आगे बोधात्मक प्रश्न। बोधात्मक प्रश्न में आप जो भी एक्सप्लेनेशन अभी दिए हैं उसमें से कुछ क्वेश्चन करेंगे, जैसे सूक्ष्म जीवों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा में किया जाता है? तो बच्चे आंसर देंगे सूक्ष्म जैविकी। फिर आप क्वेश्चन करेंगे सूक्ष्म जीवों को मापने की इकाई क्या कहलाती है? तो बच्चे आंसर देंगे माइक्रोन। ठीक है, तो यहाँ पर आपके दो क्वेश्चन हो गए। अब आप फिर से विकासात्मक प्रश्न पूछेंगे, मीन्स यहाँ पर आप समझ जाइए एक शिक्षण बिंदु आपका यहाँ पर एंड होता है, अब आपका दूसरा शिक्षण बिंदु स्टार्ट होता है यहाँ से, क्योंकि आप लॉन्ग लेसन प्लान बना रहे हैं, आप सेकेंड ईयर में हैं, तो यहाँ पर आपको दो से तीन शिक्षण बिंदु बनाने होते हैं। तो यहाँ पर देखिए दूसरा शिक्षण बिंदु स्टार्ट होता है और आप क्वेश्चन करते हैं, जिन जीवों को हम नग्न आंखों से नहीं देख पाते हैं क्या कहलाते हैं? तो बच्चे आंसर देंगे सूक्ष्म जीव। अब आप नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, सूक्ष्म जीवों को कितने भागों में बांटा गया है? तो यहाँ पर आ जाएगा आपका समस्यात्मक। बच्चे आंसर नहीं कर पाएंगे तो यहाँ पर देखिए आप स्पष्टीकरण देंगे। स्पष्टीकरण में आप एक्सप्लेनेशन देंगे और आप लेफ्ट साइड में देख रहे हैं किसके बारे में एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं, सूक्ष्म जीवों के वर्गीकरण के बारे में। तो यहाँ पर आप बच्चों को स्पष्टीकरण देंगे, सूक्ष्म जीव सभी जगह पाए जाते हैं। वैज्ञानिकों ने सूक्ष्म जीवों को पांच समूहों में बांटा है, प्रोटोजोआ, शैवाल, कवक, जीवाणु और विषाणु। कोशिकाओं के आधार पर सूक्ष्म जीवों को तीन प्रकार में बांटा गया है या तीन प्रकार के होते हैं, एक कोशिकीय जीव, बहुकोशिकीय जीव और अकोशिकीय जीव। अब आप देख रहे हैं इसके राइट साइड में ये वही चीज़ है कि बच्चे ध्यानपूर्वक बैठ के सुनते हैं आपके एक्सप्लेनेशन को। आप किस बारे में बता रहे हैं? प्रोटोजोआ, शैवाल, कवक, जीवाणु और विषाणु के बारे में आप यहाँ पर एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं। और एक कोशिकीय, बहुकोशिकीय और अकोशिकीय बारे में आप एक्सप्लेनेशन देख रहे हैं। और आप राइट साइड में देख रहे हैं कि व्याख्यान विधि है, मीन्स यहाँ पर आप एक्सप्लेनेशन मेथड को यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर आपकी जितनी भी चीज़ें लिखी हुई हैं लास्ट से सेकंड वाले कॉलम में, ये सारे आपके श्यामपट्ट सारांश हैं। मीन्स आप जब भी बच्चों को पढ़ाते रहते हैं तो आप बच्चों को ब्लैक बोर्ड वर्क भी दिखाते रहेंगे। मीन्स आप इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को ब्लैक बोर्ड पर लिखते रहेंगे ताकि बच्चों के समझने के लिए और आसान हो जाए। यहाँ तक आपको I hope कि समझ आ गया होगा। अब हम देखते हैं आगे फिर से बोध प्रश्न। मीन्स अभी अभी जो आपने स्पष्टीकरण दिया है उसमें से आप कुछ क्वेश्चन यहाँ पर पुटअप करेंगे। जैसे सूक्ष्म जीव को कितने वर्गों में बांटा गया है, तो बच्चे कहेंगे पांच वर्गों में। सूक्ष्म जीवों के पांच वर्गों का नाम बताइए, तो प्रोटोजोआ, शैवाल, कवक, जीवाणु और विषाणु। तो बच्चे यहाँ पर आंसर देंगे और आपका यहाँ पर कौन सा मेथड यूज़ हो रहा है, क्वेश्चन आंसर मेथड, मीन्स प्रश्नोत्तर विधि। अब हम फिर से आगे चलते हैं। अब आप यहाँ से विकासात्मक प्रश्न पूछेंगे क्योंकि ये आपका तीसरा शिक्षण बिंदु स्टार्ट होने वाला है। यहाँ से यहाँ पर आप कोशिका के आधार पर सूक्ष्म जीव के बारे में बताएंगे। तो यहाँ पर देखिए विकासात्मक प्रश्न में तीसरा आपका टीचिंग पॉइंट स्टार्ट हो रहा है। मैंने आपको बताया था ये आपका लॉन्ग लेसन प्लान है, तो आपको दो से तीन शिक्षण बिंदु यहाँ पर बनाने होंगे। तो आप क्वेश्चन करेंगे सूक्ष्म जीव कहाँ पाए जाते हैं, तो बच्चे आंसर देंगे सभी जगह, हवा, पानी, मिट्टी, हर जगह पाए जाते हैं। फिर आप क्वेश्चन करेंगे सूक्ष्म जीव को कोशिका के आधार पर कितने भागों में बांटा गया है, तो बच्चे आंसर नहीं कर पाएंगे, बच्चों के लिए थोड़ा डिफिकल्ट हो गया है। तो यहाँ पर बच्चे आंसर नहीं कर पाएंगे तो आप स्पष्टीकरण देंगे और इस आप देख रहे हैं यहाँ पर प्रश्नोत्तर विधि यूज़ हुई है। अब आप फिर से स्पष्टीकरण देंगे और यहाँ पर एक्सप्लेनेशन मेथड यूज़ होगा। आप यहाँ पर स्पष्टीकरण देंगे।
कोशिका के आधार पर सूक्ष्म जीव तीन प्रकार के होते हैं, एक कोशिकीय, बहुकोशिकीय और आकोशिकीय। अब आप तीनों पॉइंट को ब्लैक बोर्ड पर लिख देंगे। अब आप एक्सप्लेन करेंगे एक कोशिकीय सूक्ष्म जीव को। तो जैसा कि आप देख रहे हैं टीचिंग पॉइंट में लिखा हुआ है एक कोशिकीय सूक्ष्म जीव। अब आप इसको एक्सप्लेन करेंगे। वो सूक्ष्म जीव जो एक कोशिका के बने होते हैं उन्हें एक कोशिकीय सूक्ष्म जीव कहते हैं, जैसे अमीबा, पैरामीशियम और यूग्लीना। इसके बाद आप एक्सप्लेन करेंगे बहुकोशिकीय सूक्ष्म जीव को। वो सूक्ष्म जीव जो कई कोशिकाओं से बने होते हैं उसे बहुकोशिकीय सूक्ष्म जीव कहते हैं, जैसे कवक और शैवाल।
देन आप अकोशिकीय सूक्ष्म जीव को भी एक्सप्लेन कर देंगे। वे सूक्ष्म जीव जो बिना कोशिका के होते हैं उसे अकोशिकीय सूक्ष्म जीव कहते हैं, जैसे विषाणु। इसके बाद आप बोध प्रश्न करेंगे, जो भी अभी तक आपने एक्सप्लेन किया है उसमें से कुछ आप क्वेश्चन करेंगे, जैसे एक कोशिकीय सूक्ष्म जीव किसे कहेंगे, तो बच्चे आंसर कहेंगे वे सूक्ष्म जीव जो एक कोशिका के बने होते हैं। फिर आप बहुकोशिकीय के बारे में पूछेंगे। इसके बाद आप विषाणु किस प्रकार का सूक्ष्म जीव है, तो बच्चे आंसर देंगे अकोशिकीय जीव। तो यहाँ तक आई होप कि आपको क्लियर होगा। अब आप श्यामपट्ट कार्य जो कि मैंने आपको बताया, अब आप यहाँ पर श्यामपट्ट कार्य इस तरीके से करेंगे, बच्चों को एक्सप्लेन करेंगे कि जीवाणु क्या होता है, विषाणु क्या होता है, शैवाल क्या होता है, अमीबा क्या होता है, कवक क्या होता है। तो ये सारी चीज़ें आप क्या कर सकते हैं, ब्लैक बोर्ड पर बना भी सकते हैं या फिर चार्ट भी बना के ले जा सकते हैं। आई होप कि आपको यहाँ तक वीडियो क्लियर होगा। तो अगर आपको वीडियो क्लियर है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, अपने फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए अब हम आगे देख लेते हैं इसमें आगे भी क्या है। देन आपका आता है मूल्यांकन के प्रश्न। मीन्स अभी तक आपने जितना भी एक्सप्लेनेशन दिया है उसका आप मूल्यांकन के प्रश्न करेंगे। मीन्स बच्चों को इवेलुएट करेंगे कि बच्चों को समझ में आया कि नहीं आपका टॉपिक, आपका एक्सप्लेनेशन। तो आप बच्चों से क्वेश्चन करेंगे, सूक्ष्म जीव किसे कहते हैं, सूक्ष्म जीवों को कितने भागों में बांटा गया है, सूक्ष्म जीवों को मापने की इकाई को क्या कहते हैं, सूक्ष्म जीवों को कोशिका के आधार पर कितने प्रकार में बांटा गया है, उनका नाम बताइए, बहुकोशिकीय सूक्ष्म जीवों के उदाहरण बताइए। तो ये सारी चीज़ें आप बच्चों को एक एक करके खड़ा करके क्वेश्चन करेंगे। इसके बाद आपका आता है लास्ट में गृह कार्य। यहाँ पर आप बच्चों को होमवर्क दे देंगे, सूक्ष्म जीव के बारे में संक्षिप्त वर्णन करें। तो यहाँ पर आके आपका ये लेसन प्लान एंड होता है। आई होप कि काफ़ी डिटेल में मैंने आपको बताया, तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा कि आप किस तरीके से लेसन प्लान बनाएंगे। तो मैं फिर से बता दे रही हूँ कि इसमें क्या करते हैं। सबसे पहले आप प्रस्तावना के प्रश्न करते हैं, इसके बाद आप क्या करते हैं, विकासात्मक प्रश्न करके अपना स्पष्टीकरण देते हैं।
आपने जो भी एक्सप्लेनेशन दिया है उसमें से कुछ क्वेश्चन करते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपका क्या होता है, एक शिक्षण बिंदु एंड होता है। इसी तरीके से आप दो और शिक्षण बिंदु बनाते हैं। तो जब तीन शिक्षण बिंदु, दो से तीन शिक्षण बिंदु आपका एंड हो जाता है, इसके बाद आप मूल्यांकन के प्रश्न करेंगे, फिर आप होमवर्क दे देंगे। इस तरीके से आपका यहाँ पर आके ये लेसन प्लान एंड होता है। तो आई होप कि आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही हो। तो प्लीज़ अगर हेल्पफुल रही हो तो अपने फ्रेंड्स में शेयर करिएगा, प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा कि आपको समझ आया कि नहीं। तो चलिए हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys for watching this video.